हेलो फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे ट्रांसफार्मर के डिफरेंशियल प्रोटेक्शन स्कीम के बारे में। कल के वीडियो में हमने देखा था कि ट्रांसफार्मर में अगर बुकोज रिले ऑलरेडी लगा हुआ है तो बुकोज रिले के साथ साथ आपको ट्रांसफार्मर में डिफरेंशियल रिले क्यों लगाना पड़ता है। उस वीडियो में बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट किया था कि ट्रांसफार्मर की जो डिफरेंशियल प्रोटेक्शन स्कीम है इसको अलग से एक वीडियो में कवर करना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में इसी ट्रांसफार्मर डिफरेंशियल प्रोटेक्शन स्कीम को मैं एक्सप्लेन करूंगा। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। दोस्तों, ट्रांसफार्मर की इस प्रोटेक्शन स्कीम को, ये जो डिफरेंशियल प्रोटेक्शन स्कीम है, इसको एक्सप्लेन करने से पहले आपको बेसिक पता होना चाहिए कि ट्रांसफार्मर का डिफरेंशियल प्रोटेक्शन वर्क कैसे करता है। देखिए, ट्रांसफार्मर का जो डिफरेंशियल प्रोटेक्शन होता है ये किसी भी दो इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज़ को आपस में कंपेयर करता है और उस इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में अगर फेज एंगल में कोई डिफरेंस आता है तो उसको ये डिटेक्ट करके ट्रिपिंग प्रोवाइड करता है। अब ये जो इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज़ है ये करंट भी हो सकता है, ये वोल्टेज भी हो सकता है। इसका मतलब ये है कि ट्रांसफार्मर की जो वाइंडिंग है उसका इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट को आपस में कंपेयर किया जाएगा। नॉर्मल रनिंग कंडीशन में ट्रांसफार्मर का इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट इक्वल रहता है, जिसके वजह से कोई भी फेज एंगल में डिफरेंस नहीं आता और आपके ट्रिपिंग कॉइल में सप्लाई नहीं जाती। वैसे ही अगर ये वोल्टेज डिफरेंशियल प्रोटेक्शन है तो वो दो वोल्टेज को आपस में कंपेयर करेगा, यानी कि ट्रांसफार्मर वाइंडिंग के इनकमिंग वोल्टेज और आउटगोइंग वोल्टेज को आपस में कंपेयर करेगा। ये जो आप देख रहे हैं ये बेसिकली ट्रांसफार्मर का डिफरेंशियल प्रोटेक्शन स्कीम है। सबसे बेसिक डायग्राम ये है, ये आपको इंटरनेट पर भी मिल जाएगा। ये ट्रांसफार्मर है, यहाँ पर हमने दो सीटी लगाई है। अगर हम नॉर्मल कंडीशन में देखें तो जब भी ट्रांसफार्मर नॉर्मल कंडीशन में रनिंग रहेगा तो एक सीटी से दूसरे सीटी तक करंट कंटिन्यूसली फ्लो होता रहेगा। ये जो आप देख रहे हैं ये डिफरेंशियल प्रोटेक्शन की ऑपरेटिंग कॉइल है। इसमें अगर करंट फ्लो हो जाए तो उस केस में आपका ट्रांसफार्मर डिफरेंशियल प्रोटेक्शन स्कीम से ट्रिप हो जाएगा। अब जब भी आपका ट्रांसफार्मर नॉर्मल रनिंग कंडीशन में है तो इस ऑपरेटिंग कॉइल में से करंट फ्लो होगा ही नहीं। करंट यहाँ से सिंपल इस सर्कुलर मोशन में फ्लो होता रहेगा, क्योंकि इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट का मैग्नीट्यूड सेम रहेगा। यहाँ जो फिगर्स लिखे हैं ये फॉल्ट के हिसाब से लिखे हैं, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन नॉर्मल रनिंग कंडीशन में इस ऑपरेटिंग कॉइल में से करंट बिल्कुल फ्लो नहीं होगा। करंट सिर्फ सिटी से एक सिटी से दूसरे सिटी में ही फ्लो होता रहेगा, जिसके वजह से ट्रांसफार्मर में ट्रिपिंग नहीं आएगी। अब हम लोग देखते हैं कि अगर ट्रांसफार्मर में कोई फॉल्ट आता है तो उस केस में ये इस ऑपरेटिंग कॉइल में से किस तरीके से करंट फ्लो होता है। देखिए, इस सीटी का मैंने रेशियो लिखा है कि मैंने दो सीटी लगाई है, ये हंड्रेड इस टू वन की सीटी का रेशियो है। सीटी रेशियो कुछ भी हो सकता है, ये मैंने एग्जाम्पल के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा है।
अब मान लीजिए कि यहाँ पर कोई फॉल्ट होता है ट्रांसफार्मर के इंटरनल वाइंडिंग में या कहीं भी ट्रांसफार्मर के इंटरनल सर्किट में कोई फॉल्ट होता है, जिसके वजह से इस साइड 1000 एम्पियर फ्लो हो रहा है और इस साइड 200 एम्पियर फ्लो हो रहा है। देखिए, जब भी ट्रांसफार्मर में कोई फॉल्ट होगा तो करंट कभी भी बैलेंस नहीं होगा, कितने भी एम्पियर का, कितने भी मैग्नीट्यूड का करंट सर्किट में कहीं भी फ्लो हो सकता है। तो हमने एक एग्जाम्पल लिया है कि जब यहाँ ट्रांसफार्मर की इंटरनल वाइंडिंग में फॉल्ट हुआ तो उस केस में यहाँ से 1000 एम्पियर का करंट फ्लो हुआ। अब आपका जो सीटी रेशियो है ये हंड्रेड इस टू वन का है। इसका मतलब ये है कि जब 100 एम्पियर का करंट फ्लो होगा तो सीटी के सेकेंडरी में 1 एम्पियर का करंट सीटी फ्लो करवाएगा। अब जब 1000 एम्पियर का करंट फ्लो हुआ है तो सीटी के सेकेंडरी में 10 एम्पियर का करंट फ्लो होगा, क्योंकि 100 एम्पियर फ्लो होने पे 1 एम्पियर आपको सीटी के सेकेंडरी में मिल रहा है, तो 1000 एम्पियर का करस्पॉन्डेंस 10 एम्पियर हो जाएगा। तो ये 10 एम्पियर यहाँ से आप देख रहे हैं कि फ्लो होना शुरू हुआ है। वैसे ही इस साइड में 200 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। यहाँ पर भी हमने जो सीटी लगाया है ये हंड्रेड इस टू वन का ही रहेगा, दोनों का सीटी रेशियो आपको सेम रखना है। अब 100 एम्पियर करंट फ्लो होने पर 1 एम्पियर उसका करस्पॉन्डेंस फ्लो होता था सीटी के सेकेंडरी से, 200 एम्पियर करंट फ्लो होगा तो उसका करस्पॉन्डेंस 2 एम्पियर का करंट फ्लो होगा। तो ये आप देखिए कि 2 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। प्राइमरी सीटी का डायरेक्शन ऐसा है तो सेकेंडरी सीटी का जो करंट होगा, सीटी का जो सेकेंडरी करंट है उसका डायरेक्शन इसके ऑपोजिट में होगा। तो यहाँ से आपका 2 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, यहाँ पर 10 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। अब आप देख सकते हैं कि ये जो ट्रांसफार्मर है, इस ट्रांसफार्मर का इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट का मैग्नीट्यूड सेम नहीं है। नॉर्मल रनिंग कंडीशन में ये मैग्नीट्यूड सेम होते हैं, लेकिन जब यहाँ पर ट्रांसफार्मर में फॉल्ट हुआ है तो उसका इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट कहीं पर भी आप देख लीजिए, यहाँ पर भी आप देख लीजिए, यहाँ पर भी आप देख लीजिए, ट्रांसफार्मर का इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट कभी भी सेम नहीं रहेगा जब भी ट्रांसफार्मर में कोई फॉल्ट की कंडीशन अराइज होगी। अब यहाँ तो 10 एम्पियर करंट आ रहा है, इस सिटी से 2 एम्पियर का करंट निकला है तो यहाँ पर 2 एम्पियर का करंट है। तो ये जो 10 एम्पियर और 2 एम्पियर है, इसका जो डिफरेंस अमाउंट ऑफ करंट है, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो डिफरेंस मैग्नीट्यूड ऑफ करंट इस ऑपरेटिंग कॉइल में से फ्लो होगा। अब यहाँ पर 10 एम्पियर, यहाँ 2 एम्पियर है, तो यहाँ पर 8 एम्पियर का करंट फ्लो होगा। अब आपने डिफरेंशियल रिले में जो सेटिंग की है, उस सेटिंग में अगर 8 एम्पियर का करंट उस प्रीसेट वैल्यू को क्रॉस कर देता है तो रिले इसको एबनॉर्मल मानेगा और आपके ट्रांसफार्मर के सर्किट ब्रेकर को डिफरेंशियल रिले ऑपरेट होकर सर्किट को ट्रिप कर देगा। तो ये सबसे बेसिक तरीका है ट्रांसफार्मर के डिफरेंशियल प्रोटेक्शन को समझने का। अब दोस्तों बात करते हैं हम लोग मेन डायग्राम की। ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं ये Transformer Differential Protection का मेन सर्किट है। मेन आपको ये चीज़ समझनी चाहिए, पर इसका जो बेसिक है ये पहले जो डायग्राम में मैंने एक्सप्लेन किया है सेम वही चीज़ यहाँ पर हम लोग अप्लाई करेंगे। यहाँ सबसे पहले आपको ध्यान ये देना है कि ये जो आप देख रहे हैं ये ट्रांसफार्मर की ऑपरेटिंग कॉइल है, मतलब ट्रांसफार्मर में हमने जो डिफरेंशियल रिले लगाया है ये उस रिले की ऑपरेटिंग कॉइल है। अगर इसमें से करंट फ्लो हो जाए तो उस केस में आपका ट्रांसफार्मर ट्रिप हो जाएगा।
ये जो आप देख रहे हैं ये आपके डिफरेंशियल प्रोटेक्शन स्कीम में एक हम लोग रिस्ट्रेनिंग कॉइल भी लगाते हैं, इसको रिस्ट्रेनिंग कॉइल बोला जाता है। ये रिस्ट्रेनिंग कॉइल का फंक्शन क्या होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा, पर अभी आप ये समझ लीजिए कि ये आपके रिले की ऑपरेटिंग कॉइल है, ये रिस्ट्रेनिंग कॉइल है। हमारा जो ट्रांसफार्मर है वो डेल्टा स्टार कनेक्टेड ट्रांसफार्मर है। ये स्टार स्टार हो सकता है, स्टार डेल्टा हो सकता है, डेल्टा स्टार हो सकता है, कोई भी कॉन्फ़िगरेशन हो सकता है। हमने डेल्टा स्टार कॉन्फ़िगरेशन यूज़ किया है। अब यहाँ आपको ये चीज़ ध्यान देनी है कि जो ट्रांसफार्मर की स्टार कनेक्टेड साइड है वहाँ पर हमने डेल्टा कनेक्टेड सीटी को कनेक्ट किया है और ट्रांसफार्मर की जो डेल्टा कनेक्टेड साइड है वहाँ पर हमने स्टार कनेक्टेड सीटी को कनेक्ट किया है। तो सबसे पहले तो आपके माइंड में ये सवाल आना चाहिए कि स्टार कनेक्टेड साइड में डेल्टा कनेक्टेड सीटी और डेल्टा कनेक्टेड साइड में स्टार कनेक्टेड सीटी, इसके पीछे का लॉजिक क्या है। तो दोस्तों ये करने के पीछे का रीज़न ये है कि ट्रांसफार्मर में बहुत बार हमें फेज शिफ्ट देखने को मिलता है, जैसे प्लस थर्टी डिग्री का फेज शिफ्ट होगा या माइनस थर्टी डिग्री का फेज शिफ्ट होगा या प्लस फोर्टी फाइव डिग्री का फेज शिफ्ट होगा, अलग-अलग एंगल के फेज शिफ्ट हो सकते हैं। अब जब भी ट्रांसफार्मर में फेज शिफ्ट हमें देखने को मिलेगा, चाहे वो थर्टी डिग्री का हो, माइनस थर्टी डिग्री का हो या कोई भी एंगल हो, तो उस फेज शिफ्ट के वजह से ऐसा हो सकता है कि जो करंट है वो करंट आपके ऑपरेटिंग कॉइल में से भी फ्लो हो जाए, क्योंकि जब भी ट्रांसफार्मर में फेज शिफ्ट होगा तो उसके वजह से करंट के मैग्नीट्यूड में चेंजेस आएंगे। तो करंट का मैग्नीट्यूड चेंज होने के वजह से ऐसा हो सकता है कि कुछ मैग्नीट्यूड ऑफ करंट आपके ऑपरेटिंग कॉइल में से भी फ्लो हो जाए और इसमें अगर करंट फ्लो हो गया तो डिफरेंशियल रिले इसे एबनॉर्मल मानेगा और आपके सर्किट को ट्रिप कर देगा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए हमारे ट्रांसफार्मर की जो मेन वाइंडिंग है उसके करस्पॉन्डेंस में हम लोग उल्टे सीटी को कनेक्ट करते हैं। इसका मतलब यह है कि स्टार कनेक्टेड साइड में डेल्टा कनेक्टेड सीटी कनेक्ट होगा और डेल्टा कनेक्टेड साइड में स्टार कनेक्टेड सीटी कनेक्ट होगा, ताकि अगर यहाँ पर प्लस थर्टी डिग्री का मुझे फेज शिफ्ट देखने को मिलता है तो जो डेल्टा कनेक्टेड सीटी है ये उसको कंपेंसेट कर ले, और डेल्टा साइड में अगर मुझे फेज शिफ्ट देखने को मिलता है तो जो स्टार कनेक्टेड सीटी है वो उसको कंपेंसेट कर ले। तो ये कंपेंसेशन करने के लिए इस तरीके के सीटी के अरेंजमेंट यहाँ पर किए जाते हैं। अब दोस्तों जब ट्रांसफार्मर अपने नॉर्मल रनिंग कंडीशन में रहेगा तो उस केस में आप देखिए कि इस तरीके से सीटी में कंटिन्यूसली करंट फ्लो होता रहेगा। जैसे हमने पिछले डायग्राम में देखा था कि करंट कंटिन्यूसली सर्कुलेट हो रहा है, उस तरीके से यहाँ भी दो सीटी के बीच में करंट कंटिन्यूसली सर्कुलेट होता रहेगा। इस ऑपरेटिंग कॉइल में से करंट फ्लो नहीं होगा अगर कोई एबनॉर्मल कंडीशन नहीं होती है। पर दोस्तों जब भी आपके ट्रांसफार्मर वाइंडिंग में, चाहे वो डेल्टा कनेक्टेड साइड हो या चाहे वो स्टार कनेक्टेड साइड हो, जब भी आपके ट्रांसफार्मर वाइंडिंग में कोई इंटरनल फॉल्ट होगा तो उस केस में आपका जो करंट एक सिटी से या दूसरे सिटी में सर्कुलेट हो रहा है, कंटिन्यूसली ये करंट जो सर्कुलेट हो रहा है, वो यहाँ से इस ऑपरेटिंग कॉइल में भी फ्लो होना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही कोई एबनॉर्मल करंट इस ऑपरेटिंग कॉइल में से फ्लो होगा तो रिले उसे एबनॉर्मल मानेगा और आपके सर्किट को ट्रिप कर देगा। नॉर्मल ऑपरेटिंग कंडीशन में आपका जो करंट है वो इसी तरीके से फ्लो होता रहेगा, आपके ऑपरेटिंग कॉइल में से कोई करंट फ्लो नहीं होगा। पर अगर कोई एबनॉर्मलिटी होती है तो उस केस में ऑपरेटिंग कॉइल में से भी करंट फ्लो होगा और रिले आपके सर्किट ब्रेकर को ट्रिप कर देगा। यहाँ दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका रिस्ट्रेनिंग वाइंडिंग। इसको रिस्ट्रेनिंग वाइंडिंग, रिस्ट्रेनिंग कॉइल कहा जाता है। ये क्यों लगाते हैं ये आपको इंटरव्यू में अक्सर पूछा जाएगा और ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपके ट्रांसफार्मर के डिफरेंशियल प्रोटेक्शन में। देखिए ट्रांसफार्मर में जब भी हम लोग ट्रांसफार्मर को चालू करते हैं तो ट्रांसफार्मर में इनरश करंट प्रोड्यूस होता है। इनरश करंट का मतलब ये है कि जब भी आप ट्रांसफार्मर को स्टार्ट करेंगे तो ट्रांसफार्मर के स्टार्टिंग में high magnitude of current flow होगा। इस हाई मैग्नीट्यूड ऑफ करंट के वजह से हो सकता है आपकी ऑपरेटिंग कॉइल एनर्जाइज हो जाए और आपका रिले सर्किट ब्रेकर को ट्रिप कर दे। अब जब भी आप ट्रांसफार्मर को स्टार्ट करेंगे तो उस केस में हाई इनरश करंट तो फ्लो होगा ही, तो हाई इनरश करंट को फ्लो होने से हम नहीं रोक सकते। हमें ऐसा कोई अरेंजमेंट करना पड़ेगा कि हाई इनरश करंट के वजह से आपकी ऑपरेटिंग कॉइल गलती से एनर्जाइज ना हो जाए। इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हर एक ऑपरेटिंग कॉइल के साथ हमने रिस्ट्रेनिंग कॉइल लगाई है, रिस्ट्रेनिंग वाइंडिंग हमने वाउंड की है। तो जब भी कोई इनरश करंट आपके ट्रांसफार्मर वाइंडिंग में से फ्लो होगा तो ये जो रिस्ट्रेनिंग कॉइल है, ये जो रिस्ट्रेनिंग वाइंडिंग है, ये उस हाई मैग्नीट्यूड ऑफ करंट को आपके ऑपरेटिंग कॉइल में जाने से रोकेगी। तो ये जो रिस्ट्रेनिंग कॉइल है इसका काम यही है कि जब भी हम ट्रांसफार्मर को स्टार्ट करेंगे जो हाई इनरश करंट प्रोड्यूस होगा वो हाई इनरश करंट को इस ऑपरेटिंग कॉइल में ना जाने दें, क्योंकि इस ऑपरेटिंग कॉइल में अगर आपका इनरश करंट का कोई भी मैग्नीट्यूड ऑफ करंट फ्लो हो गया तो उस केस में आपका सर्किट ब्रेकर ट्रिप कर देगा। इसके अलावा दोस्तों ट्रांसफार्मर में एक प्रॉब्लम और आती है जो होता है टैप चेंज करने के वजह से। देखिए ट्रांसफार्मर में वोल्टेज को रेगुलेट करने के लिए, वोल्टेज को मैनेज करने के लिए हम लोग ट्रांसफार्मर की टैप पोजीशन चेंज करते हैं। अब ट्रांसफार्मर के टैप पोजीशन को चेंज करने का मतलब होता है कि आप टर्न्स रेशियो को चेंज करते हो। जैसे ही आप ट्रांसफार्मर का टैप चेंज करोगे तो ट्रांसफार्मर का जो टर्न्स रेशियो है वो चेंज हो जाएगा। टर्न्स रेशियो चेंज होने का मतलब होता है वोल्टेज रेशियो को चेंज करना। जब भी आप ट्रांसफार्मर का टैप बढ़ाते हो तो उससे आपका वोल्टेज रेशियो चेंज हो जाता है। अब जब भी ट्रांसफार्मर का वोल्टेज रेशियो आप चेंज करोगे तो उसके वजह से आपके ट्रांसफार्मर का करंट रेशियो भी चेंज होगा, यानी कि आपके ट्रांसफार्मर का जो करंट का मैग्नीट्यूड है वो भी चेंज होगा। और जब भी ट्रांसफार्मर के करंट मैग्नीट्यूड में कोई चेंजेस आएगा तो हो सकता है कि कुछ मैग्नीट्यूड ऑफ करंट आपके ऑपरेटिंग कॉइल में से भी फ्लो हो जाए। तो अगेन आपका जो डिफरेंशियल रिले है ये इस ऑपरेटिंग कॉइल को एनर्जाइज्ड होते ही सर्किट को ट्रिप कर देगा। तो ये जो रिस्ट्रेनिंग वाइंडिंग हमने लगाई है, जो रिस्ट्रेनिंग कॉइल हमने लगाई है, इसका फंक्शन ये भी है कि जब भी हम ट्रांसफार्मर का टैप चेंज करें तो टैप चेंज करने से करंट रेशियो में जो चेंजेस आ रहे हैं उसके वजह से आपकी ऑपरेटिंग कॉइल एनर्जाइज नहीं होनी चाहिए। तो एक तो हो गया आपके ट्रांसफार्मर का इनरश करंट और एक हो गया ट्रांसफार्मर का टैप चेंजिंग ऑपरेशन। इन दोनों ऑपरेशन के वजह से ऐसे चांसेस रहते हैं कि ऑपरेटिंग कॉइल एनर्जाइज्ड हो जाए। हम नहीं चाहते कि इन ऑपरेशन से ऑपरेटिंग कॉइल एनर्जाइज्ड हो, इसलिए हम लोग ऑपरेटिंग कॉइल के साथ रिस्ट्रेनिंग कॉइल लगाते हैं ताकि उस ऑपरेटिंग कॉइल को हम फॉल्स ऑपरेशन से एनर्जाइज्ड होने से बचा सकें। यहाँ दोस्तों आपके माइंड में एक सवाल यह आ सकता है कि जब भी ट्रांसफार्मर में कोई फॉल्ट होगा तो ये जो रिस्ट्रेनिंग कॉइल हमने लगाई है, ये रिस्ट्रेनिंग कॉइल फॉल्ट करंट को भी ऑपरेटिंग कॉइल में से जाने से रोकेगी। तो ऑपरेटिंग कॉइल को तो फॉल्ट करंट के केस में एनर्जाइज्ड होना ज़रूरी है, नहीं तो ऑपरेटिंग कॉइल अगर एनर्जाइज ही नहीं होगा तो उस केस में आपके सर्किट ब्रेकर में ट्रिपिंग नहीं आएगी। तो देखिए, जब भी ट्रांसफार्मर में कोई फॉल्ट होता है, चाहे वो स्टार साइड हो या डेल्टा साइड हो, जब भी ट्रांसफार्मर के इंटरनल वाइंडिंग में कोई फॉल्ट होगा तो फॉल्ट करंट का मैग्नीट्यूड बहुत हाई होगा। तो जब भी वो फॉल्ट करंट आपके रिस्ट्रेनिंग वाइंडिंग में से फ्लो होगा तो रिस्ट्रेनिंग वाइंडिंग उसको अपोज तो बिल्कुल करेगी, क्योंकि ये हमने लगाया ही इसलिए है कि कोई भी करंट को वो ऑपरेटिंग कॉइल में फ्लो होने से रोके। तो रिस्ट्रेनिंग कॉइल आपके फॉल्ट करंट को भी यहाँ पर जाने से रोकेगी, पर क्योंकि आपके फॉल्ट करंट का मैग्नीट्यूड इतना ज़्यादा है कि वो इसको सरपास करते हुए आपके ऑपरेटिंग कॉइल में से फ्लो हो जाएगा और आपका जो रिले है, जो डिफरेंशियल रिले है, वो इसे एबनॉर्मल मान के आपके सर्किट ब्रेकर को ट्रिप कर देगा। तो जो नॉर्मल करंट है वो नॉर्मल करंट यहाँ पर फ्लो नहीं हो पाता because of restraining coil, लेकिन जब फॉल्ट करंट आएगा तो फॉल्ट करंट का मैग्नीट्यूड बहुत ज़्यादा होगा, जिसके वजह से रिस्ट्रेनिंग कॉइल उसको रोकने की कोशिश तो बिल्कुल करेगी, लेकिन वो उसको सरपास करते हुए आपके ऑपरेटिंग कॉइल को एनर्जाइज करा देगा। तो दोस्तों इस तरीके से ट्रांसफार्मर का डिफरेंशियल प्रोटेक्शन काम करता है। या आपको ध्यान ये रखना है कि स्टार साइड में हमने डेल्टा कनेक्टेड सीटी क्यों माउंट किया है, रिस्ट्रेनिंग कॉइल का काम क्या होता है। इसके अलावा ये जो ड्राइंग हमने देखी थी, यहाँ हमने देखा था कि कैसे आपके फॉल्ट करंट का मैग्नीट्यूड आपके ऑपरेटिंग कॉइल में से फ्लो होता है। ये सारी चीज़ें अगर आपको समझ में आ गई तो आपको डिफरेंशियल प्रोटेक्शन ट्रांसफार्मर का, फिर आप इसे जनरेटर में लगाएं या ट्रांसफार्मर में लगाएं, इसका ऑपरेशन आपको ईजिली पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर का डिफरेंशियल प्रोटेक्शन अगर आपको समझ में आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना एक्सपीरियंस मुझसे कमेंट बॉक्स में शेयर करिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.